Everyone, my name is Swati, your English educator from Magnet Brains, and today we are going to do the ninth chapter of our Honeysuckle book, grade 6, and the name of the ch- chapter is Desert Animals. Okay, Desert Animals. अब ये desert animals मतलब यार desert animals की बात थोड़ी डिफरेंट होती है। तो हमारे इधर पे जो काउज और पिग्स और बफेलोज होते हैं इनसे वो थोड़े डिफरेंट होते हैं, तो उनके बारे में जानना बड़ा ज़रूरी है। So let's begin our chapter. So हम बहुत सारे टाइप के जानवरों के बारे में बात करने वाले हैं। Before you read, can you name some desert areas in India and the world? Who do you think lives in such areas? कुछ डेजर्ट एरियाज के नाम बता सकते हो? सो, अब कोल्ड डेजर्ट्स भी होते हैं, हॉट डेजर्ट्स भी होते हैं। तो हम राजस्थान की बात करें, हम थार डेजर्ट की बात करें या हम लद्दाख की बात करें, ये कोल्ड डेजर्ट होता है। थार डेजर्ट की बात करें तो वो Thar desert is like a मीलों तक सिर्फ सैंड और सैंड और इट्स टोटली हॉट, राइट। तो हम जब राजस्थान की बात करते हैं, राजस्थान में जैसलमेर की बात करते हैं, तो वहाँ पे क्या है, बहुत मतलब वो एक प्रॉपर जो एक डेजर्ट का लुक होता है ना, जो हमारी आंखों में बसा हुआ है, वो वैसा कुछ है। But again it has its own beauty. वहाँ कैसे लोग रहते हैं? वहाँ हम जैसे ही लोग रहते हैं, थोड़ा उनका रहने का तरीका अलग होता है। वहाँ जो एनिमल्स जो रहते हैं वो उन एनिमल्स का अडेप्टेशन हो चुका है, मतलब वो इतनी जो एक्सट्रीम टेम्परेचर है उस टेम्परेचर को अडेप्ट कर लिया है उन्होंने, क्योंकि वहाँ पे वाटर स्कार्स होता है, मतलब बहुत कम अमाउंट में आ, पाया जाता है। तो उन्होंने उस अपनी बॉडी को, अपनी जो पूरी जो life day to day life होती है उसको उस तरीके से अडेप्ट कर लिया है। And this is what we are going to understand today. So let's begin our chapter. Desert are the driest places on earth and sometimes go for months or even years without rain. Deserts जो हैं पूरे अर्थ में जो सबसे ज़्यादा ड्राई प्लेसेस होते हैं उन्हें हम डेजर्ट करते कहते हैं, और वहाँ पे कभी-कभी मंथ्स और कभी-कभी ईयर्स तक बारिश नहीं होती है। But even the desert animals cannot survive without water or for long periods in the scorching sun. So they have had to find different ways of coping with the harsh conditions. लेकिन जो डेजर्ट में जो एनिमल्स होते हैं, रेप्टाइल्स होते हैं, जितने भी वहाँ पे जो क्रिएचर्स होते हैं वो भी बिना पानी के सर्वाइव नहीं कर सकते। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने अडेप्ट किया। उन्होंने क्या किया, उन्होंने अलग-अलग तरीके फाइंड किए to cope up, to cope with harsh conditions. उन्होंने अलग-अलग तरीके फाइंड किए ताकि कोप मतलब सहन करना, to bear the harsh conditions. Harsh क्या मतलब होता है, जो कि बहुत डिफिकल्ट कंडीशंस होती है। आप 60 डिग्री के टेम्परेचर पे जिसमें आपका एकदम बॉडी के छिलके निकल जाएंगे, उस तरीके की टेम्परेचर में सर्वाइव करना इज नॉट ईजी। तो उन्होंने किस तरीके से कोप किया वो हम पढ़ने वाले हैं।
For example, Gabriel's, um, sorry, gerbils spend the hottest part of the day in cool underground burrows. अब ऐसे इधर पे तो एक का नाम दिया हुआ है और ये क्या होता है, they are like desert mouse, ठीक है, माउस होते हैं डेजर्ट में जो पाए जाते हैं और उनके जो पीछे के हिंड लेग्स मतलब पीछे के जो लेग्स होते हैं वो काफी लंबे होते हैं। अब ये लोग क्या करते हैं, ये लोग दिन भर बरोस के अंदर रहते हैं, मतलब अपने बिल में रहते हैं, वो दिन में निकलते ही नहीं है, क्योंकि अगर वो दिन में निकलेंगे तो क्या होगा, धूप की वजह से जो उनकी बॉडी में जो ऑलरेडी हमारी सबकी बॉडी के अंदर वाटर होता है, राइट, सो वो जो वाटर है वो इवेपोरेट हो जाएगा, उनको प्यास लगेगी। अब उनके पास ऑप्शन नहीं है, वहां पे आप पानी इजीली नहीं फाइंड कर सकते, सो इसीलिए वो लोग क्या करते हैं, वो दिन भर निकलते ही नहीं हैं और उसकी वजह से वो सिर्फ रात को निकलते हैं। रात में निकल के वो अपने लिए खाना ढूंढते हैं, अपने लिए मतलब वो इंसेक्ट्स खाते हैं या वो पत्तियां खाते हैं, जैसा भी रहता है, लेकिन वो रात में ही निकलते हैं। तो दिन भर वो लोग क्या करते हैं, अपने बरोज में रहते हैं। And strange insects called darkling beetles are experts at catching drops of moisture on their legs, then lifting them into the air until the drops trickle down into their mouths. अब ना वहां पे बहुत स्ट्रेंज इंसेक्ट्स होते हैं, उनका नाम क्या होता है, डार्कलिंग बीटल्स। अब ये क्या करते हैं, अगर रास्ते में जमीन पे कहीं पे भी इन्हें थोड़ा भी मॉइस्चर मिलता है तो ये लोग एक्सपर्ट्स होते हैं, वो लोग कैसे कैच करते हैं, वो उसके जैसे ही पैर में आता है फिर उसको उछालते हैं, उछाल के वो अपने ऊपर टपकाते हैं और उसके बाद वो अपने मुंह में उस पानी को, उस मॉइस्चर की जो बूंद होती है उसको ले लेते हैं। So they are experts at catching drops of moisture on their legs, then lifting them, lifting मतलब ऊपर, then lift them into the air until the drops trickle down into their mouth. Trickle down मतलब ऐसे एक, जैसे अपन के आंसू कैसे ट्रिकल डाउन करते हैं वैसे ही ट्रिकल डाउन ऊपर से करते करते उनके माउथ तक आ जाता है। ट्रिकल का मतलब क्या होता है, flow in a small stream. Not all deserts are endless seas of rolling sand dunes. अब हर डेजर्ट ऐसा नहीं होता कि भैया सैंड ड्यून्स, सैंड ड्यून्स क्या होती है, अगर कभी देखा होगा तो इस तरीके से जो है वहां पे पूरी जो रेत होती है उसके ऐसे छोटे छोटे टीले दिखते हैं, पहाड़ जैसे छोटे छोटे दिखते हैं वो, क्योंकि क्या होता है, विंड आती है, उसने सैंड को उड़ाया अपने साथ, जहां विंड लूज हुई वहां छोड़ दिया, तो ऐसे छोड़ते छोड़ते ना छोटे छोटे माउंटेन्स बन जाते हैं। सैंड ड्यून्स क्या होते हैं, heaps of sand form by the wind, ठीक है। तो हर डेजर्ट ऐसा नहीं होता कि बस दूर तक सैंड ही सैंड है। Some are rocky और pebbly and dotted with small bushes. कुछ जो होते हैं वो बहुत रॉकी होते हैं, पथरीले होते हैं। पेबली मतलब बहुत सारे पत्थर होते हैं उसमें, डॉटेड मतलब एकदम it's not very comfortable to walk there.
और with small bushes while other dotted with small bushes मतलब यहाँ इधर उधर कहीं एक आध जो है वहाँ स्मॉल बुश होगी, while others are sprinkled with colourful flowers during the spring. और कुछ ऐसे भी होते हैं डेजर्ट्स जहाँ पे स्प्रिंग के टाइम पे बहुत ब्यूटीफुल फ्लावर्स खिल जाते हैं। There are more than two hundred, 2,300 different kinds of snakes around the world, ranging from just 15 centimeters long to more than 11 meters. अब हम बात कर रहे हैं स्नेक्स की। So 2300 varieties of snakes होती हैं और ये जो स्नेक्स होते हैं कुछ पॉइजनस होते हैं और बहुत ऐसे होते हैं जो बिल्कुल पॉइजनस होते हैं। 11 सेंटीमीटर से लेके मीटर्स लॉन्ग होते हैं ये। तो जैसे कि हम वो एक पानी वाला सांप होता है उसकी बात करें, वो छोटू सा होता है, वो सांप की मौसी बोलते हैं ना जिसको इतू सा होता है वो। और कुछ होते हैं, हम पाइथन वाइथन कोबरा वोबरा की बात करें तो भाई वो लोग तो खत्म ही नहीं होते। Most snakes are quite harmless. बहुत सारे स्नेक्स होते हैं वो बिल्कुल हार्मलेस होते हैं, but there are the few that are so poisonous they can kill a human being with just one bite. और कुछ स्नेक्स इतने पॉइजनस होते हैं कि बस एक बार आपको वो बाइट करेंगे और आप निकल लोगे, मतलब you will die. Most snakes lay eggs, but there are many which give birth to their young. बहुत मैक्सिमम जो स्नेक्स होते हैं वो लोग अंडे देते हैं, मतलब when they are, uh, giving birth to their offspring, तो मतलब बेसिकली वो एग्स ले करते हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी स्नेक्स हैं जो कि ऑफस्प्रिंग मतलब वो जो छोटे-छोटे स्नेक्स को ही बर्थ देते हैं, ये एक नई बात है। In the dry rocky deserts of America lives a rather evil looking snake with a very bad reputation. अब हम बात कर रहे हैं एक बहुत ही खतरनाक से स्नेक की जो कहाँ रहता है? Deserts of America. सो यहाँ पे एक स्नेक है जिसकी रेपुटेशन बहुत खराब है, मतलब जिसके बारे में काफी बुरी बुरी बातें फैली हुई हैं। Its frightening rattle can be heard as far as 30 meters away and it can strike with lightning speed. अच्छा, वो क्या करता है, जो उसकी, जैसे ये अगर स्नेक है तो उसकी जो टेल है ना वो हमेशा ऐसे खड़ी रहती है। रैटल मतलब जैसे वो बच्चों का होता है झुनझुना जिसको आप ऐसे ऐसे हिलाते हो, उसको रैटल करना कहते हैं। रैटल का मतलब क्या होता है, कंटिन्यूअस सक्सेशन में कोई काम करते हो तो उसमें आवाज होती है टक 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 टक, उस तरीके की आवाज, उसे रैटल करना कहते हैं। तो वो अपनी जो टेल होती है ना उसको कंटिन्यूअसली रैटल करता है एंड वो इतनी जोर से उसकी आवाज आती है कि 30 मीटर्स तक आप उसकी आवाज सुन सकते हो and it can strike with lightning speed, और वो आपके ऊपर लाइटनिंग मतलब बहुत ही फास्ट हमला कर सकता है।
But the rattlesnake और रैटलर, अब इसको रैटल स्नेक कहते हैं क्योंकि उसकी पूंछ से वो रैटल करता है तो उसको रैटल स्नेक या रैटलर कहते हैं। As it is sometimes called, prefers to avoid people if it possibly can. Actually जितने भी एनिमल्स होते हैं ना, जितने भी खतरनाक एनिमल्स होते हैं who can kill human, they do not want to kill actually. तो उन लोगों को क्या है, वो ऑलवेज दे अवॉइड, वो पंगा लेना ही नहीं चाहते हैं। सो, जैसे हम इस रैटल स्नेक की बात करें तो वो हमेशा अवॉइड करता है पीपल, मतलब लोगों को अवॉइड करता है इफ इट पॉसिबली कैन. अगर वो अवॉइड कर सके तो वो अवॉइड करता है। कैसे अवॉइड करता है? It holds its tail upright and rattles the end whenever it is disturbed. अगर उसको आपने बिना मतलब के तंग किया तो वो क्या करता है, वो अपनी जो स्ने, वो पूंछ होती है उसको रैटल करना स्टार्ट करता है, मूव करना स्टार्ट कर देता है, ताकि आप उसकी आवाज सुनो और भाई वहां से निकल जाओ। In the hope that the intruder will go away. Intruder का मतलब क्या होता है? जो बिना मतलब के, जिसकी जरूरत नहीं है वो घुस आया है। इंट्रूडर का मतलब क्या होता है? Invader who enters without permission, मतलब आपकी जरूरत नहीं है, आपने बिना मतलब के आप घुस गए हो, तो वो इंट्रूडर को एक तरीके से वार्न करता है कि भाई do not come here. However if its warnings are ignored and it feels threatened, लेकिन अगर उसको लगता है जो मैं वार्निंग दे रहा हूँ ये आप अनसुनी कर रहे हो, अगर आपने उसे इग्नोर कर दिया और उसके बाद भी आप उसकी तरफ जाते हो तो क्या होता है भाई, उन लोगों को भी डर लगता है, उनको लगता है हो सकता है उन्हें पकड़ने आ रहे हो, हो सकता है उनको मारने आ रहे हो। तो अगर आपने उसे थ्रेटन किया, मतलब अगर आपने उसको डराया, it will coil ready to bite, तो फटाक से वो कॉइल करेगा, मतलब जो सांप जिस तरीके से बैठ जाते हैं ना इस तरीके से, सो वो उस तरीके से फटाक से कॉइल करेंगे ready to bite. But the rattler itself can not hear the noise its own tail makes. लेकिन जो रैटलर होता है, जो उसकी जो टेल है जो इतनी जोर से आवाज करती है जो आप 30 मीटर्स तक सुन सकते हो, वो रैटलर को सुनाई नहीं देती, उसको सुनाई नहीं देती। Like most snakes, it hears things through vibrations in the ground. जो स्नेक्स होते हैं ना, आप उनके आगे बीन बजाते हो, उनको एक्चुअली में सुनाई नहीं देता, उनको वाइब्रेशंस समझ में आते हैं। जो जमीन पे जो वाइब्रेशंस होते हैं, जब आप चलते हो तो वाइब्रेशंस होते हैं, जब कोई इंसेक्ट वहां पे होता है तो हर चीज का एक वाइब्रेशन होता है, उससे उन्हें समझ में आता है that there is someone around. If a person walks nearby the snake can feel the movement. अगर कोई भी बंदा जो है वो स्नेक के पास चलेगा तो स्नेक को वो मूवमेंट समझ आ जाएगा वाइब्रेशंस के थ्रू, उसको सुनाई नहीं देगा। But if the same person were to shout, लेकिन अगर वही बंदा जो उसके सामने चिल्ला रहा है, गाने गा रहा है, स्नेक को फर्क ही नहीं पड़ना।
It would not hear a thing, उसको कुछ सुनाई नहीं देगा। Rattlesnakes are very common and widespread animals. और रैटल स्नेक्स जो होते हैं वो बहुत ही कॉमन है और वो एकदम फैले हुए हैं। Living right across the American continent. कहाँ रहते हैं ये, कहाँ पाए जाते हैं? अमेरिकन कॉन्टिनेंट में। कहाँ से कहाँ तक? From Canada to Argentina. So America में, कनाडा से अर्जेंटीना में ये एकदम फैले हुए और खूब मिलते हैं रैटल स्नेक। अब हम बात करते हैं they feed on a variety of prey. अब ये क्या क्या खाते हैं रैटल स्नेक्स? तो दे फीड मतलब ये क्या क्या खाते हैं? वैरायटी ऑफ प्रे। प्रे मतलब आपका जो, आप जिसको खाते हो पकड़ के, including mice, voles, rats, chipmunks and many other small animals. क्या क्या खाते हैं ये लोग? माइस खाते हैं, चूहों को खाते हैं, वोल्स खाते हैं। वोल्स क्या होते हैं? स्मॉल प्लांट ईटिंग रोडेंट्स होते हैं। सो रोडेंट ही होते हैं, जैसे माइस एक रोडेंट है वैसे एक रोडेंट होता है जो कि प्लांट्स को खाता है। रैट्स को खा लेते हैं, चिपमंक्स को खा लेते हैं। चिपमंक्स मतलब जो स्क्विरल्स होते हैं ना उस तरीके के। And many other small animals, मतलब जितने भी छोटे छोटे जो चलने फिरने वाले होते हैं उन सबको निगल लेते हैं। Rattlesnakes kill their prey with venom. और ये किस तरीके से किल करते हैं? अपने जहर से। जो उनका वेनम होता है, वेनम मतलब उसका जो पॉइजन होता है उससे किल करते हैं। Like all snakes, they swallow the unfortunate animals whole. और स्नेक जो है ना वो पूरा एनिमल को ऐसा नहीं है कि उसने मस्त नाइफ लिया, फोक लिया और एक एक पीस करके खा रहा है, ऐसा वो डेफिनेटली नहीं करता। वो एक साथ उस एनिमल को पूरा निगल लेता है। Few snakes have to eat more than once a week and some, such as a larger python, can survive for a year or more without eating. कुछ जो स्नेक्स होते हैं उनको एक बार में, एक वीक में एक बार या एक से ज़्यादा बार खाना खाना पड़ता है, लेकिन जैसे पाइथन है वो एक पूरे साल तक भी अगर नहीं खाए तो भी वो अपना काम चला सकता है। मंगूज, अब हम बात करते हैं मंगूस की। अभी हमने किसके बारे में बात की थी? हमने रैटल स्नेक के बारे में बात की थी, जिसे हम रैटलर भी कहते हैं। अब ये कहाँ पाया जाता है? ये डेजर्ट में पाया जाता है। अब हम बात कर रहे हैं मंगूस की। Mongooses like to hunt together, but they always keep a lookout for dangerous predators nearby. Mongoose जो होते हैं, जो नेवले होते हैं, वो हमेशा एक साथ ना ग्रुप में हंट करते हैं। मतलब जब वो किसी को अपने लिए खाना ढूँढने जाते हैं तो हमेशा एक ग्रुप में जाते हैं, लेकिन they always look out for dangerous predators, लेकिन वो हमेशा बहुत अलर्ट रहते हैं। प्रेडेटर्स क्या होते हैं? An animal naturally preying on others, मतलब जो मंगूस को खा सकता है उनके लिए वो हमेशा अलर्ट रहते हैं।
Poking their noses into holes, overturning rocks with their paws and scratching the ground with their sharp claws, banded mongooses are very amusing animals to watch. अब ये जो होते हैं ना, ये खाना बड़े इंटरेस्टिंग तरीके से ढूंढते हैं। कैसे ढूंढते हैं? जैसे कि अगर मान लो कोई होल है तो उसमें ना अपनी नाक पूरी घुसाते हैं कि अगर भा-, अंदर कुछ है, छू-, छू-, चो-, कोई छोटा सा चूहा है या कोई कुछ है तो उसको पकड़ के निकाल लेंगे और खा लेंगे। सो पोकिंग मतलब क्या होता है? टू फोर्स, घुसाना। So poking their noses into holes, overturning rocks with their paws. अपने हाथ से जैसे छोटे-छोटे, अगर आप कभी भी रॉक को हटाओगे तो उसके नीचे क्या मिलता है हमको? बहुत सारे छोटे-छोटे, आ, कीड़े मिलते हैं, अर्थवॉर्म्स मिलते हैं, और तो उसको वो ओवरटर्न करते हैं अपने पॉज से, मतलब अपने पंजों से, और अगर वहां उन्हें कुछ मिलता है तो बस स्नैक्स हो जाता है उनका। And scratching the ground with their sharp claws. और क्या करते हैं, ग्राउंड में भी कि, कितनी बार ऐसा होता है जैसे मिट्टी आप खोदो थोड़ी तो उसके अंदर से भी बहुत सारे कीड़े निकलते हैं। सो, अपने जो शार्प क्लॉज होते हैं उससे वो स्क्रैच करते हैं ग्राउंड को, और उसमें से भी अगर मान लो अर्थवॉर्म्स वगैरह निकल गए तो evening snacks are done. So banded mongooses जो होते हैं, जो मोंगूसेस होते हैं जिनमें से लाइंस बैंडेड मतलब पूरी लाइंस बनी होती हैं, ये बड़े अम्यूजिंग होते हैं। अम्यूजिंग मतलब बहुत ही इंटरेस्टिंग होते हैं देखने में। A common sight in many parts of Africa. अब ये सबसे ज्यादा कहाँ पाए जाते हैं? हम बैंडेड मंगूस की बात कर रहे हैं, ये अफ्रीका में पाए जाते हैं। They travel in groups of about 20. ये 20-20 के ग्रुप में घूमते हैं to forage for beetles, millipedes and other small creatures. So ये बे-, बीटल्स खाते हैं, मिलीपीड्स खाते हैं, मतलब ये सब छोटे-छोटे जो अर्थवॉर्म्स टाइप के होते हैं ना, उन सबको खाते हैं। फोरेज का मतलब क्या होता है? सर्च फॉर फूड। तो ये जब खाना ढूंढने जाते हैं तो 20-20 की टोली में जाते हैं और खूब मस्त निपटा के आते हैं, फीस्ट करके आते हैं ये लोग। They like to hunt together, keeping in touch whenever they go out of sight behind rocks or bushes by twittering and calling. ये क्या करते हैं, ये हमेशा ग्रुप्स में रहते हैं ताकि अगर मान लो कहीं कोई खतरा भी हो तो कोई अकेला ना पड़ जाए, फाइट करने के लिए कोई होना चाहिए। जैसे मान लो कोई छुप गया, अगर किसी, आ, रॉक के पीछे छुप गया एंड ऑल, तो भी एक दूसरे को सिग्नल पहुंचाते रहते हैं कि मैं यहाँ पे हूँ। किस तरीके से? ट्विटरिंग, मतलब जैसे बर्ड्स की चर्पिंग होती है ना, वैसे ये लोग ट्विटर करते हैं और एक दूसरे को उस तरीके से बुलाते हैं। Always on the lookout for danger, ये लोग पूरे टाइम तैयार रहते हैं, पूरे टाइम देखते रहते हैं कि कहीं से कोई खतरा तो नहीं आ रहा है। Hawks, eagles and large snakes, इनको किस चीज से डर लगता है? हॉक्स हो गए, चील हो गई, ईगल्स हो गए, और बड़े-बड़े जो स्नेक्स होते हैं जो मंगूस को खा लेते हैं। They warn one another with a special alarm call if they spot anything suspicious.
और अगर मान लो उन्हें लगा कि यहाँ पे कुछ डेंजर है, कुछ भी सस्पिशियस है, सस्पिशियस मतलब जिसमें भी कोई डाउट है, तो अगर उन्हें ऐसा कुछ भी लगता है तो ये एक दूसरे को एक स्पेशल कॉल करते हैं, मतलब एक स्पेशल इनकी आवाज निकालते हैं जिससे सबको समझ में आ जाता है बेटा यहाँ से निकल लो वरना वाट लग जाएगी। Mongooses are famous for being able to kill snakes without getting hurt themselves. अभी जो मंगूस होते हैं ना, ये बहुत इंटेलिजेंट क्रिएचर्स होते हैं, वेरी फास्ट, बहुत स्विफ्ट होते हैं ये लोग। तो ये लोग जो होते हैं ये अपने आप को हर्ट किए बिना एक स्नेक को मार सकते हैं। कैसे? Their reactions are so fast that they can dodge each time the snake strikes. Now imagine कि एक मंगूस है और ये एक स्नेक है। सो मंगूस क्या करता है, अब जैसे स्नेक है उसको पोजीशन में आने में टाइम लगता है, तो जैसे वो पोजीशन में आ गया उसने स्ट्राइक किया, तब तक मंगूस जो है वो इतना फास्ट होता है कि वो तुरंत डॉज करेगा। डॉज करना मतलब क्या होता है, अपने आप को बचाना और वहां से निकल जाना, avoid by a sudden quick movement, ठीक है। तो वो डॉज करेगा, स्नेक जहां नीचे आया उतनी देर में जाके वो उसको बाइट कर लेगा। Okay, that will hurt the snake. And तब तक जब तक जैसे उसने यहाँ पे बाइट किया तब स्नेक पलटा और उसने वापस वो यहाँ पे है, उसने उसको वापस बाइट करने के लिए उसको अपना मतलब, अ, उस पे हिट किया, तब तक डॉज करके वो वापस आएगा और फिर उसको, आ, जो है वो, आ, बाइट कर लेगा। So they continually make a nuisance of themselves until, तो वो क्या करते हैं, वो स्नेक को थका देते हैं। वो कंटिन्यूसली न्यूसेंस का मतलब क्या होता है, अनॉयंस। वो इतना स्नेक को अनॉय करते हैं, मतलब यहाँ से आया वहां काट लिया, वहां से आया यहाँ काट लिया। After a while when the snake gets tired they quickly dive in for the kill. और जब एक टाइम का जब स्नेक बहुत ज्यादा थक जाता है, क्योंकि स्ट्राइक कर करके जब वो थक जाता है, तब वो जाके उसके गले पे उसको उस तरीके से पूरा पकड़ के और उसको मार, मार देते हैं। All the female mongooses have their <coughs> kitten at about the same time. जितने भी फीमेल मंगूस है ना, इन लोगों का बहुत सही है, ये लोग ना सब एक साथ बच्चे पैदा करते हैं, ठीक है। और इनके बच्चों को किटन कहते हैं, जैसे हम कैट के बच्चों को किटन कहते हैं ना, मंगूस के बच्चों को भी किटन कहते हैं। They are raised by a whole group in a den. अब ये ऐसा नहीं है कि भाई ये मेरा घर है वो तुम्हारा घर है, मैं अपने बच्चे को अपने घर में पालूंगी, ऐसा कुछ नहीं है। ये सब एक साथ अपने बच्चे को पालते हैं। Made inside an old termite mound और हॉलो लॉग। अब ये क्या होता है, आ, एक साथ कहाँ पे एक डेन होता है इनका, जैसे कि old termite mound. Termite mound मतलब जैसे देखा होगा मिट्टी के ना ऐसे टीले बने हुए होते हैं, जैसे चींटियों का घर होता है ना, सो वैसे ऐसे बड़े-बड़े मिट्टी के टीले बनते हैं जहां पे सारे मोंगूस जिनके जो वो छोटे-छोटे बच्चों को वो बढ़ा करते हैं।
और हॉलो लॉग मतलब जैसे कोई एक खाली जो है खोखला सा एक, अ, पेड़ का जो है लॉग पड़ा हुआ है, जिसमें जैसे जिसमें एक गड्ढा है जिसमें आप रह सकते हो अंदर। हॉलो लॉग मतलब a piece of wood having a hole in it. When most of the adults are out looking for food, अब क्या होता है जब ये मंगूस 20-30 मंगूस जब बाहर हैं, when they are searching for food, तब भी 1 और 2 मेल्स, एक या दो मंगूस, मेल मंगूस जो होते हैं, they stay behind. Why? To protect them, to stand guard until the others return for the night. To stand guard मतलब वो वहाँ पे गार्ड करते हैं ताकि उनकी जो फीमेल मंगूस हैं और जो उनके एग्स हैं, मतलब जो उनके ऑफस्प्रिंग्स हैं, वो उनको कोई हर्ट नहीं करे। Okay, another animal which lives in the desert is the camel. अभी हमने मंगूस के बारे में पढ़ लिया और हमने रैटल स्नेक के बारे में पढ़ लिया, अब हम पढ़ रहे हैं कैमल के बारे में। So camels were first domesticated by people many thousands of years ago. Camel जो है उसको हम टेम कर चुके हैं, राइट? उसको हम, आ, मतलब ट्रांसपोर्टेशन के लिए यूज करते हैं। हर आप देखोगे वहाँ पे लोगों के पास कैमल होते हैं ताकि आप एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल कर सको। तो उसको सबसे पहले थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स पहले हमने उसे डोमेस्टिकेट कर लिया, मतलब टेम करके अपना पालतू बना लिया। In the wild, camels usually live in small groups of up to 30 animals. अगर जो आप वाइल्ड में जाओ, मतलब जो कैमल्स जो है वो टेम्ड नहीं होते, वो लोग हमेशा 30 के ग्रुप्स में घूमते हैं, मतलब छोटे-छोटे ग्रुप्स होते हैं, 30 camels each. Camels have long shaggy winter coats to keep warm and shorter tidier coats in the summer to keep cool. अगर आप, अ, जो कोल्ड डेजर्ट्स होते हैं वहाँ पे जाओगे तो जो कैमल होते हैं उनके बहुत सारे बाल होते हैं। शैगी मतलब होता है लॉन्ग एंड थिक हेयर, तो उनके बहुत लॉन्ग और थिक हेयर होते हैं ताकि जो क्लाइमेट है, मतलब इतनी ठंड से वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकें। लेकिन अगर हम बात करें कि हॉट डेजर्ट में जो कैमल होते हैं उनके जो बाल होते हैं वो बहुत थिन होते हैं और एकदम टाइडी होते हैं, इतने हैवी नहीं होते, ताकि वो अगेन उस समर से अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकें। A thirsty camel can drink as much as 30 gallons of water, that's about 500 full glasses in just 10 minutes. तो अगर कैमल थर्स्टी है तो वो 30 गैलन्स मतलब 500 glasses of water 10 मिनट में पी सकता है। Normally, however, it gets all the moisture it needs from desert plants and can survive for up to 10 months without drinking any water at all. तो इसको जो है वो जो कैक्टस वगैरह होता है ये सब खा लेते हैं ये लोग, तो उनसे भी इसको मॉइस्चर मिल जाता है और ऑलमोस्ट 10 मंथ्स तक ये बिना पानी पिए रह सकता है।
There are two kinds of two different kinds of camel. One known as the dromedary and has only a single hump. Hump क्या होता है? ये जो पार्ट होता है, जो ये एलिवेशन होता है ना, आ, कैमल के, आ, बैक पे, उसको बोलते हैं हम्प। तो कैमल्स को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक जिनमें एक ही हम्प होता है और दूसरे जिनके दो हम्प्स होते हैं। ठीक है, तो ड्रोमेडरी किसको कहते हैं? जिनका सिर्फ एक हम्प होता है, और बैक्ट्रियन किसे कहते हैं? जिनके दो हम्प्स होते हैं। The humps help the animal to survive in the desert. अब ये जो हम्प्स होते हैं ना, इसके थ्रू वो सर्वाइव करके, सर्वाइव कर पाते हैं by acting as storage containers, क्योंकि ये उनके लिए स्टोरेज कंटेनर का काम करता है जिसमें ये अपना खाना रखते हैं। लोगों को क्या लगता है कि इन हम्प्स में ये लोग वाटर सेव करते हैं, जबकि इट्स अ मिथ। ये जो हम्प्स होते हैं they are full of fat. As many people wrongly believe they are full of fat. Okay, तो लोगों को क्या लगता है उसमें यूजुअली पानी होता है, बट नो, इनमें फैट होता है। This fat nourishes the camels when food is scarce. अब क्या होता है, ये जो कैमल्स होते हैं, जब मान लो खाना बहुत कम है, तब यही जो फैट होता है ना, ये हमारी उनकी बॉडी में वो इसी को यूज करने लग जाते हैं, और जब जैसे मान लो उसे बहुत टाइम तक खाना नहीं मिला तो उसका हम कम होने लग जाता है। If they have nothing to eat for several days, their humps shrink as the fat is used up. Shrink मतलब कॉन्ट्रैक्ट होने लग जाता है, कम होना लग जाता है, क्योंकि वो फैट यूज हो रहा है। एग्जाम्पल, जैसे मान लो आप जो हो, अगर आपने दो दिन खाना नहीं खाया, चार दिन नहीं खाना खाया, दस दिन खाना नहीं खाया, आप नहीं मरोगे। क्यों? क्योंकि आपकी जो बॉडी में जो फैट है, आप दुबले होते जाओगे, दुबले होते जाओगे। क्यों? क्योंकि आपकी जो बॉडी में ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग फैट है वो पहले आपका बॉडी यूज करने लग जाएगा। तो जो कैमल्स होते हैं उनका जो हम्प है इट्स फुल ऑफ फैट। तो जब भी अगर मान लो बहुत टाइम तक उसे खाना नहीं मिला तो वो अपने हम्प से फैट यूज करके सर्वाइव करता है। There are many other ways in which camels are adapted to desert life. और भी बहुत सारे तरीके हैं जिससे उसने डेजर्ट लाइफ को पूरा अडेप्ट किया है, मतलब अपने आप को डेजर्ट लाइफ के हिसाब से कोप किया है। Their mouths are so tough that even the sharp thorn cannot pierce through. अब ये लोग कैक्टस खाते हैं, हम छू नहीं पाते और ये लोग कैक्टस खाते हैं। इसका मतलब क्या है, इनका जो माउथ होता है वो इतना रफ होता है, इतना ज्यादा टफ होता है कि जब ये कैक्टस खाते हैं तो भी वो प्रिक नहीं करता, चुभता नहीं है उनको। So guys, that's it. We are done with this beautiful chapter. I hope you gained some knowledge.
Right? We studied about camels, we studied about rattlesnakes, mongoose and there were some beetles. So हमने बहुत सारी चीज़ों के बारे में पढ़ा है, कुछ तो नॉलेज मिला ही होगा and I am sure it was interesting for you. So in our next video we are going to do the question answers of this chapter. Chapter अच्छे से पढ़ा है, क्वेश्चन आंसर्स तो हमसे यूं हो जाएंगे। So stay tuned, stay connected and I'll see you very soon with our next video. Thank you so much. Bye bye.